नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका फिर स्वागत करता हूं आपके अपने शो पाँच का पंच में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम इसमें रोज पांच प्रश्नों का संग्रह लेके आते हैं और जिससे विभिन्न प्रकार के प्रश्न निकलते हैं, यानी पांच में ही आपके 25 प्रश्न का समाधान हो जाता है। दोस्तों, अगर अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जल्द से जल्द कर लीजिए, ठीक है। आज हम इसका 18वां पार्ट करने जा रहे हैं। अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं और इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं। चलिए रोज की तरह हम आगे बढ़ते हैं। हमारा सबसे पहला प्रश्न, हाल में ही पंडित जसराज का निधन हुआ है, वे क्या थे? दोस्तों, संगीतकार, कलाकार, निर्देशक या निर्माता? तो दोस्तों ये पता होना चाहिए कि वे शास्त्रीय संगीतकार थे। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं पंडित जसराम, ठीक है दोस्तों। चलिए अब इनके बारे में जानते हैं। अगर हम देखें तो इनका जन्म हुआ था 28 जनवरी 1930 में हिसार में। कहाँ दोस्तों? हिसार में। हाल ही में इनका निधन हुआ है 17 अगस्त को, और ये कहाँ हुआ है? न्यू जर्सी, अमेरिका में, ठीक है दोस्तों। और इन्हें शास्त्रीय संगीत का तानसेन भी कहा जाता है। क्या दोस्तों? तानसेन, ठीक है दोस्तों। अब आप इसके बगल में पिक्चर देख रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने 11 नवंबर 2006 को खोजे गए एक छोटे से ग्रह जिसका नाम है वी पी थर्टी टू। दोस्तों ध्यान रखना, वी पी थर्टी टू को पंडित जसराज के सम्मान में पंडित जसराज नाम दिया है। तो इस प्लेनेट का नाम क्या है? पंडित जसराज, ठीक है दोस्तों। इन्हें सन 2000 में पद्म विभूषण मिला था और सन 1975 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। और दोस्तों इन्हें संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार सन 1987 में मिला था, ठीक है दोस्तों। ये जानना बहुत जरूरी है। चलिए हम अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, हाल में ही भारत ने एयर बबल समझौता किस पड़ोसी देश के साथ किया है? ठीक है दोस्तों, एयर बबल क्या है मैं आपके इस, आपको इसके बारे में आगे बता रहा हूं। चार ऑप्शन आपके पास है, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव या बांग्लादेश। तो दोस्तों हाल में ही मालदीव के साथ, किसके साथ? मालदीव के साथ एयर बबल समझौता किया गया है। ये चीज है क्या, चलिए देखते हैं।
सबसे पहले इसके तहत हवाई यात्रा के लिए दो देश के बीच एक करार किया जाता है। दो देशों द्वारा द्विपक्षीय समझौता करके जब एक खास एयर कॉरिडोर, एक खास एयर कॉरिडोर बनाया जाता है तो उसे एयर बबल्स कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ताकि हवाई यात्रा में कोई दिक्कत ना हो। जैसा कि आप जानते हैं कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इसके पहले वंदे भारत मिशन था। कौन सा दोस्तों? वंदे भारत मिशन था। अब क्या चल रहा है? एयर बबल्स। ठीक है दोस्तों, इसके पहले हमने किस देशों के साथ का रखा है? तो जैसे अमेरिका के साथ हमारा है ही है, ठीक है दोस्तों, अमेरिका के साथ है, फ्रांस के साथ है, साथ साथ में जर्मनी और यूएई के साथ में, और हाल में किसके साथ किया गया है? मालदीप के साथ। ठीक है दोस्तों, इसके अंदर Air India, Air India Express, IndiGo और स्पाइस जेट की फ्लाइटें शामिल हैं। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पे रोक है, लेकिन एयर बबल्स के तहत ये उड़ानें चल रही हैं। अब मालदीव्स के बारे में जानते हैं। मालदीव्स की राजधानी जैसा कि आप देख रहे हैं माले है। राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोहेल। स्थापना कब हुई थी? 26 जुलाई 1965 को ये आज़ाद हुआ था। किससे? यूनाइटेड किंगडम से। ठीक है, और यहाँ मुद्रा चलती है मालदीवियंस। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, हाल में ही किसने आदिवासी स्वास्थ्य और पोषण पर स्वास्थ्य नामक ई पोर्टल का उद्घाटन किया है? ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, श्री रामनाथ कोविंद, श्री अर्जुन मुंडा या श्री अमित शाह। इसका जवाब है अर्जुन मुंडा। चलिए, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, जनजातीय कार्य मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, इसके मंत्री कौन हैं? आप जैसा कि देख पा रहे हैं अर्जुन मुंडा साहब। चलिए, अब ये चीज क्या है? यह अपने किस्म का पहला ई पोर्टल है। क्या है दोस्तों? ई पोर्टल है, जो एक ही मंच पर भारत की जनजातीय आबादी, कौन सी जनजातीय आबादी के स्वास्थ्य और पोषण संबंधी जानकारी उपलब्ध कराएगा। ठीक है दोस्तों, जनजातीय कार्य मंत्रालय ने स्वास्थ्य और पोषण के लिए ज्ञान प्रबंधन हेतु उत्कृष्टता केंद्र के रूप में पीरामल, दोस्तों ध्यान रखना, पीरामल फाउंडेशन को मान्यता दी है। ठीक है दोस्तों, और यह पिरामल फाउंडेशन क्या करेगा? यह लगातार मंत्रालय से जुड़ा रहेगा और भारत की जनजातीय आबादी, भारत की जनजातीय आबादी के स्वास्थ्य और पोषण, स्वास्थ्य एवं पोषण से संबंधित जो भी निर्णय है वो इनपुट जो है वो किसको देगा? जनजातीय मंत्रालय को। ठीक है दोस्तों, अब जनजातीय कार्य मंत्रालय का गठन 1999 हुआ था। कब हुआ था? 1999 में हुआ था। और ये किससे अलग हुआ था? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्विभाजन के बाद इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, श्री सत्यपाल मलिक को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? चलिए, जैसा कि आपके पास चार ऑप्शन है, मिजोरम, गोवा, आसाम, मेघालय, तो इसका दोस्तों सही जवाब है मेघालय। चलिए सत्यपाल मलिक साहब के बारे में आप जैसे देख रहे हैं, सत्यपाल मलिक साहब इससे पहले मेघालय में नियुक्त होने से पहले ये कहाँ के राज्यपाल थे? गोवा के। ठीक है दोस्तों, अब गोवा से पहले कहाँ के थे? ये थे जम्मू और कश्मीर के। ठीक है दोस्तों, तो अब ये गोवा से कहाँ चले गए हैं? मेघालय। तो गोवा का अतिरिक्त कार्यभार किसे मिलेगा? महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को। ठीक है दोस्तों, चलिए अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेघालय, मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। ठीक है दोस्तों, क्या है? शिलोंग। इसमें कितने जिले हैं? 11 इसमें जिले हैं और इसकी स्थापना हुई थी 21 जनवरी 1972 में। ये कहाँ से बना था? ये बना था आसाम में से बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, तो इसके पहले गवर्नर कौन थे? तथागत रॉय। सीएम कौन है? कॉनराड संगमा। ठीक है दोस्तों, राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? एक सीट है। लोकसभा की कितनी है? दो सीट है। और विधानसभा की 60 सीटें हैं। दोस्तों मेघालय में ही जैसा कि आप देख रहे हैं चेरापूंजी, इसके पहले वीडियो में मैंने बताया है, चेरापूंजी में माह में सर्वाधिक वर्षा होती है और उसी के पास में है मौसीम राम, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मौसीम राम। यहाँ पर विश्व में वर्ष भर में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। बार बार ये प्रश्न पूछा गया है तो इसे ध्यान रखना, वर्ष में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? मौसीम राम में। और माह में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? चेरापूंजी में। चलिए हम अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, हाल में ही किस राज्य ने नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, दिल्ली, जम्मू कश्मीर और पंजाब। तो दोस्तों इसका सही जवाब है जम्मू एवं कश्मीर। चलिए अब हम देखते हैं जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। इससे पहले कौन थे? गिरीश चंद्र मुर्मू। और उससे पहले कौन थे? जैसे पिछले वीडियो में मैंने बताया, सत्यपाल मलिक। अब ये नशा मुक्त भारत अभियान क्या है? इसके लिए ministry of social justice and empowerment ने दो जिलों को चुना है। ठीक है, कितने जिलों को चुना है? दो सौ बहत्तर जिलों जिलों को चुना है नशा मुक्त भारत के लिए, जिसमें से चार जिले, कितने जिले? चार जिले जो हैं वो जम्मू और कश्मीर के हैं। तो ये चार जिले कौन-कौन से हैं? डोडा, ठीक है, किश्तवाड़, रजौरी और पुंछ। ठीक है दोस्तों, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। चलिए, अब आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा है इस पे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों तक ये जानकारी जा सके। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।